Hello, good evening everybody, my name is Shubham Jagdish and welcome back to the channel. जैसे इतने सालों में Shubham Jagdish ने संभाला है, पूरी कोशिश करूंगा कि इस बार भी शुभम संभाल लेगा।
Ready.
So hello, good evening everybody, my name is Shubham Jagdish and welcome back to the channel. So मैं आज आपको बताने जा रहा हूं इस दुनिया का सबसे अच्छा टाइम टेबल जो सबसे आसान है फॉलो करने के लिए। अरे यूं तो हम लोग बहुत सारे टाइम टेबल बना सकते हैं प्रिपरेशन के लिए, लेकिन क्या वो फॉलो होते हैं? टाइम टेबल कभी फॉलो ही नहीं होता है। क्यों? क्योंकि टाइम टेबल जब फॉलो तब नहीं होता है जब हम उनमें घंटे के हिसाब से प्रिपरेशन करते हैं। अगर हम आवर डिवोट करेंगे पढ़ाई को तो कभी पढ़ाई होगी नहीं। हमें कंटेंट डिवोट करना चाहिए कि आज के दिन में हमें इतना कंटेंट कवर करना है, इर्रेस्पेक्टिव कितना समय लग जाए हम लगाएंगे ही। तो कुछ वैसा ही टाइम टेबल बनाया है मैंने आपके लिए। अब दो कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स हैं। वो स्टूडेंट्स जो हमारे साथ परसेंटेज बूस्टर में पढ़ने वाले हैं, it's okay, वो तो उनको तो ये फॉलो करना ही करना है। वो बच्चे जो मेरे साथ परसेंटेज बूस्टर में एनरोल नहीं कर पाए because of any reason, वो ये टाइम टेबल फॉलो कर सकते हैं। जहां जहां पे मेरी क्लासेस का समय है वहां वहां पे आप सेल्फ स्टडी कर सकते हो, सिंपल, ठीक है ना। तो दोनों बच्चों के लिए, दोनों कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स के लिए बिल्कुल अच्छे से ये फॉलो होगा टाइम टेबल। तो चलो भाई शुरुआत करते हैं। मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं, मैं वीकली बात करूंगा, मैं, मैं हर बार ऐसे नहीं महीने महीने की बात नहीं करूंगा। मैं बोलूंगा think big act small take baby steps, वही वाली बात है, आपको छोटे छोटे स्टेप्स लेने पड़ेंगे। हम बात करने जा रहे हैं नाइन्थ से फिफ्टींथ दिसंबर की। आपने सर नाइन्थ से फिफ्टींथ दिसंबर ही का दिन क्यों चूज किया है? Because हमारा इसी दिन से परसेंटेज बूस्टर शुरू हो रहा है। एट्थ को परसेंटेज बूस्टर का ओरिएंटेशन सेशन है एंड नाइन से फिफ्टीन हमारा पहला सप्ताह है, पहला हफ्ता है। इस पहले हफ्ते में क्या क्या करने वाले हैं ये आपको पता ही है, लेकिन आज आपको और डिटेल में समझ में आएगा। तो सबसे पहले तो क्या करना है, डे वन शुरू होता है हमारा नाइन्थ दिसंबर को। अब भाई हमारा एक WhatsApp ग्रुप बनेगा, उस WhatsApp ग्रुप के अंदर हम सब लोग सुबह साढ़े पांच, छह, साढ़े पांच, छह बजे के आसपास उठेंगे। उठाने की जिम्मेदारी मेरी। मैं इतनी बढ़िया आपको रिंगटोन भेजूंगा कि भाई जिंदगी में आप अगर कोई सीनियर ये वीडियो देख रहा है तो वो बता सकता है जूनियर को कि मेरी रिंगटोन कैसी थी। वो रिंगटोन आपके मोबाइल पर आपको सेंड कर दिया जाएगा, उसको सुनने के बाद आप हो ही नहीं सकता है कि सुबह छह बजे ना उठें। इत्तेफाक की बात यह है कि मैं भी उठूंगा और मैं आपसे सुबह छह बजे जरूर कम्युनिकेट करूंगा, for sure. It's a family, it's a clan, so हम लोग को साथ साथ चलना है।
तो अभी क्या करना पड़ा है, पहला दिन है prepare yourself for the day one. आज आप लोगों को रेडी होना पड़ेगा कि यार आज शाम को हमारा यस मिशन शुरू होने जा रहा है to get 95% plus in the board examination. आज डे वन है, 90 डे वन है हमारे Percentage Booster 4.0 का। करना क्या है, नया रजिस्टर खरीदना है, नया नोटबुक खरीदनी है for accountancy, for economics and for commerce. Calculator खरीद के लाना है, स्टेशनरी आपको रेडी कर लेनी है। स्टेशनरी बोले तो क्या, blue pen, black pen, scale बड़ा वाला, वो भी स्टील का, वरना प्लास्टिक का तो तोड़ दोगे तुम लोग, ठीक है ना। अलार्म क्लॉक, क्या बात कर रहे हैं सर, बताइए आजकल मोबाइल के जमाने में आप हमसे अलार्म क्लॉक खरीदवा रहे हैं। भैया अलार्म क्लॉक आपको लेकर आनी पड़ेगी, चाहे जो हो जाए। वो एक आवाज आती है ना, T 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 T, वो दिल में ना दर्द देगी, हार्ट अटैक देगी तुमको एग्जाम समय तक। इसीलिए वही वाली सबको लेकर आनी है जो एकदम टी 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 करके आवाज आती है उसके अंदर। वो वाली अलार्म क्लॉक सब लोग लाएंगे और मुझसे शेयर भी करेंगे इंस्टाग्राम पर, या, अ, जो बच्चे WhatsApp ग्रुप पर ऐड हो जाएंगे परसेंटेज बूस्टर के अंदर, वो परसेंटेज बूस्टर में उनको तो देना कर्तव्य है भैया, करना ही करना पड़ेगा। और 2 लीटर की पानी की बोतल, अरे सर इतना पानी हम पीते नहीं, बेटा आप पियोगे, तुम लेकर तो आओ। 2 लीटर की पानी की बोतल चाहिए आप सभी को, क्योंकि बार-बार पानी पीना, बार-बार, अ, घूमने जाना, बार-बार वॉशरूम जाना, ये सब अलाउड नहीं होने वाला हमारी पढ़ाई में, ठीक है ना। सो डे वन शुरू होगा कैसे? डे वन की हो गई प्रिपरेशन। डे वन में मिलेंगे हम लोग शाम को 6 बजे, आपके एप्लीकेशन के ऊपर लाइव क्लास शुरू हो जाएगी। आपने ज्वाइन लाइव बटन क्लिक किया और आपकी अकाउंटेंसी की पहली क्लास कैश फ्लो स्टेटमेंट की शुरू होने वाली है। बेहतरीन सी क्लास होगी। अब जो बच्चे परसेंटेज बूस्टर में एनरोल्ड हैं वो कैश फ्लो स्टेटमेंट मेरे साथ कर लेंगे, जो बच्चे एनरोल्ड नहीं है वो कैश फ्लो स्टेटमेंट की सेल्फ स्टडी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, ठीक है ना भाई। यहां पर इंट्रोडक्शन और कैश फ्लो स्टेटमेंट मैंने पढ़ाया। फिर 15 मिनट का ब्रेक होगा, 7:15 बजे से अगली क्लास शुरू होगी ECONOMICS की, जिसके अंदर मैं कंज्यूमर बिहेवियर पढ़ाऊंगा, साथ में वर्कशीट भी दूंगा उसकी। अब 8:15 पे वो क्लास खत्म हो रही होगी, 8:30 बजे आप करेंगे डिनर, और पहला दिन है तो थोड़ा सा सबको बताएंगे भी कि क्या क्या क्लास में हुआ, ये सारी चीजें मम्मी पापा पूछेंगे भी कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका। 9:30 बजे करना है आपको Accounts का revision of cash flow statement. Sir अभी अभी तो पढ़ा था, अभी अभी क्या फिर से रिवीजन करेंगे? यस, जो अभी पढ़ाया था आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट में, आपको वही सेम, जैसे मैंने एक क्वेश्चन कराया तो वही सेम एक क्वेश्चन आपको दोबारा करना पड़ेगा at 9:30 PM for sure. 10:30 बजे ECONOMICS की जो वर्कशीट दी है उसको सॉल्व करनी पड़ेगी, और हर दिन रात में सोने से पहले इंग्लिश तो भैया पढ़ के सोना ही सोना है, कुछ भी हो जाए। अगर आपने इंग्लिश नहीं पढ़ा तो आपका दिन कंप्लीट नहीं होगा। जैसे खाने के बाद डेजर्ट जरूरी है, वैसे ही पढ़ने के बाद इंग्लिश का सब्जेक्ट जरूरी है। कोशिश करना है 11:30 बजे तक सब लोग सो जाने की आदत डाल लें, बिकॉज 6 बजे Shubham Jagdish आ जाएगा, ठीक है ना। पढ़ ले, नहीं तो Shubham Jagdish आ जाएगा, वही वाला डायलॉग चलेगा तुम्हें, क्योंकि कॉल जो रिंगटोन मिलने वाली है तुम्हें उसमें मजा आ जाएगी। चलो भैया अब डे 2 की शुरुआत होगी। डे 2 अगेन सुबह 6 बजे उठेंगे। अब जो लोग स्कूल जाते हैं वो स्कूल जा सकते हैं, प्री बोर्ड का एग्जाम चल रहा है, प्री बोर्ड का एग्जाम दीजिए। जो लोग स्कूल नहीं जा रहे हैं वो सेल्फ स्टडी करिए, बाकी सारे सब्जेक्ट्स जो मैं नहीं कवर करवा रहा हूं वो आप अपने आप कवर करना शुरू कर दीजिए, आप सेल्फ स्टडी के बीच में कर सकते हैं। फिर दोपहर का 4 बजे से 5:30 बजे का तक का समय मैं आपको गिफ्ट में देता हूं। जो तुम्हारा करने का मन हो तुम वो करो, it is your choice time. चार से साढ़े पांच, साढ़े पांच से छह के बीच में वही करोगे जो पहले दिन कैश फ्लो स्टेटमेंट पढ़ाया था ना, उसका रिवीजन करोगे। शाम को छह से सात हम लोग फिर से मिलेंगे रंगारंग कार्यक्रम परसेंटेज बूस्टर की अकाउंटेंसी की क्लास में, जिसमें हम कैश फ्लो स्टेटमेंट कराएंगे और आज की क्लास में आपको वर्कशीट मिलेगी कैश फ्लो स्टेटमेंट की। सिमिलरली फिर सात पंद्रह से आठ पंद्रह डेजर्ट क्लास होगी, ये COMMERCE की, मजा आ जाएगा। आप ऐसा बोलोगे वाह भाई वाह सर ये आइसक्रीम है कहीं खत्म ना हो जाए, इतनी बेहतरीन क्लास होगी COMMERCE की, जिसमें मैं मैनेजमेंट शुरू करूंगा। When I say management I say पॉट्स का पॉट्सकॉप जो होते हैं ना, planning, organising, directing, staffing, controlling एक साथ, मजा ही मजा आ जाएगी आपको बात, ठीक है। साढ़े आठ पे वही खाना खाना, सवा नौ से दस बजे तक ACCOUNTS की वर्कशीट लगानी है जो इस क्लास में मिलेगी। फिर उसी वर्कशीट का आपकी एप्लीकेशन के ऊपर सोल्यूशन आ जाएगा दस बजे। आपने जो वर्कशीट मिली उस वर्कशीट का सोल्यूशन रात को दस बजे आपके एप्लीकेशन पर रिलीज हो जाएगा, तो आप अपना आंसर्स चेक कर सकते हो, किया नहीं किया, क्या गलत किया, you have the accountability. Then साढ़े दस बजे COMMERCE का चार्ट बनाना है, जो चिट स्ट्रैटेजी मैं बताता हूं क्लास के अंदर, वो चार्ट बनाएंगे ही बनाएंगे और हमको आप शेयर करेंगे। फिर रात में ग्यारह बजे क्या, वही इंग्लिश जो आपको पढ़ के सोनी है, because जब जब मैं इंग्लिश पढ़ के सोता हूं मुझे नींद बहुत अच्छी आती है माँ। हाँ बेटा वही करना है आपको, किनारे लगाना है फोन और लगाना है अलार्म साढ़े पांच बजे का, वरना Shubham Jagdish आ जाएगा। अगेन डे थ्री में हम बढ़ते हैं, इलेवेंथ दिसंबर पहुंच चुके हैं, छह बजे आपको उठना है, मैं उठाऊंगा आपको, आपको सेल्फ स्टडी करना है या स्कूल जाना है, योर चॉइस, आप वो कर सकते हैं। फिर चार से साढ़े पांच बजे पीएम तक का समय तुम्हारा है, तुम्हें जो करना है करो। छह बजे हम लोग मिलेंगे परसेंटेज बूस्टर की थर्ड क्लास के अंदर, इसमें ACCOUNTS की कैश फ्लो स्टेटमेंट हम लोग फिर करेंगे, साथ में वर्कशीट एक और दी जाएगी। साथ में सवा सात से सवा आठ बजे हम प्रोड्यूसर्स इक्विलिब्रियम का टॉपिक कर रहे होंगे, साथ में वर्कशीट भी दी जाएगी प्रोड्यूसर्स इक्विलिब्रियम की, ठीक है ना, ठीक है। फिर साढ़े आठ बजे डिनर, नौ बजे पढ़ना है इको की वर्कशीट, जो यहां इको की वर्कशीट मिली उसको सॉल्व करेंगे। दस बजे करेंगे आप ACCOUNTS की वर्कशीट एंड there after उसके बाद सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। रात के ग्यारह बजे इंग्लिश पढ़ के आराम से सो जाएंगे, गर्म दूध पी के भैया, ठीक है ना, बढ़िया नींद आती है। डे फोर्थ ट्वेल्थ दिसंबर का दिन आ गया है, अगेन वही सुबह उठने का समय, मैं उठाऊंगा, स्कूल जाना है तो स्कूल, सेल्फ स्टडी करना तो सेल्फ स्टडी। शाम को चार से साढ़े पांच का समय तुम्हारा है। फिर साढ़े पांच से छह ACCOUNTS का रिवीजन करना है, बिकॉज अब कैश फ्लो स्टेटमेंट गरमाने लगेगा, काफी गहराने लगेगा सब्जेक्ट, ठीक है। छह से सात बजे ACCOUNTS की हम लोगों ने क्लास की जिसमें हम लोगों ने कैश फ्लो स्टेटमेंट किया। सवा सात से सवा आठ बजे COMMERCE पे हम अगेन मैनेजमेंट पढ़ेंगे। साढ़े आठ पे डिनर, नौ बजे कैश फ्लो स्टेटमेंट की अगेन वर्कशीट, दस बजे इसका मिलने वाला है तुमको सोल्यूशन। फिर साढ़े दस बजे COMMERCE का रिवीजन और ग्यारह बजे इंग्लिश पढ़ के ही सोना है। This is day four. Day five, क्योंकि हम लोग पढ़ाई करने वाले हैं, मंडे से फ्राइडे तक हमारी क्लास होगी, सैटरडे संडे क्लास नहीं होगी। क्यों नहीं होगी बताया जाएगा। डे फाइव को भी उठना आपको सेम समय पर है, चार से साढ़े पांच बजे का समय आपका। छह से सात हमने अकाउंटेंसी की क्लास ली, इसमें हम कैश फ्लो स्टेटमेंट पढ़ाएंगे। सवा सात से सवा आठ की क्लास पे हम लोग डिमांड, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड खत्म कर रहे होंगे। और साढ़े आठ बजे डिनर। अब नौ बजे डिमांड का रिवीजन करना है जो यहां दिया गया है। दस बजे COMMERCE का रिवीजन करना है जो कल पढ़ाया गया था।
अब आता है तुम्हारे इस सप्ताह का सबसे अच्छा दिन, डे सिक्स और डे सेवन। डे सिक्स मतलब चौदह दिसंबर सैटरडे का दिन है। इस दिन आपको जो डाउट्स पूछने हैं वो पूछेंगे, कोई क्लास नहीं होगी। अगर आपका बैकअप है, कोई बैकलॉग है, वो करेंगे। कुछ डाउट्स पूछने हैं, आप डाउट्स पूछेंगे। वो सारा दिन आपको इस चीज में कवर करना है। डे सेवन हम आपका एक टेस्ट लेना शुरू कर रहे हैं पहले हफ्ते से। भाई डे सेवन पंद्रह दिसंबर का दिन है, एक स्मॉल सा टेस्ट देना है और टेस्ट का टाइम हमेशा दो बजे ही रहेगा। पूछो क्यों? क्योंकि दो बजे ही तुम्हारा बोर्ड का इम्तिहान शुरू होता है और दो बजे ही हमारा टेस्ट शुरू होगा। हर संडे हम एक स्मॉल स्मॉल टेस्ट लेते हुए चलेंगे, जिससे आपकी प्रिपरेशन हम जितनी बेहतर करवा सकें बेहतर कराएंगे। साथ में उस पूरे टेस्ट का वीडियो सॉल्यूशन रात में दस बजे अपलोड हो जाएगा चैनल के ऊपर। तो ये स्ट्रैटेजी, ये टाइम टेबल आप फॉलो कर सकते हो मेरे साथ। जो परसेंटेज बूस्टर में इन्वॉल्व इनरोल्ड है उनको तो करना ही करना है, जो परसेंटेज बूस्टर में इनरोल्ड नहीं है चाहें तो वो इनरोल कर सकते हैं, एल्स वो ये टाइम टेबल अपने आप फॉलो कर सकते हैं। एंड ये टाइम टेबल आपको बहुत रिगरस प्रिपरेशन के साथ स्कैटर्ड नहीं होने देगा, आप लाइन बाय लाइन प्रिपरेशन करते हुए चले आएंगे और अपने गोल को अचीव कर ले जाएंगे। So this is how we'll be studying week on week basis. Every Sunday we'll be giving you a time table so that that time table should be followed for the next of the week. तो भाई अगर पसंद आया हो तो ये जरूर वीडियो अपने ISC वाले दोस्तों से शेयर करना। मिलते हैं बहुत जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। Keep smiling and keep learning. और लगता है कि परसेंटेज बूस्टर में एनरोल करना है तो डिस्क्रिप्शन में सीधा लिंक है, या आप कॉल कर सकते हैं eight double one two six zero one two three four पर। अगर फोन बिजी जाए तो आप फोन कर सकते हैं eight two nine nine three six four four nine four के ऊपर, और आप फटाफट से जाकर परसेंटेज बूस्टर में एनरोल कर सकते हैं। और मिलते हैं हम आपसे बैचेस के अंदर। Bye bye.